हिमाचल कैबिनेट ने ग्यारह से अधिक पदों को भरने की मंजूरी दे दी है। आपको जानकर खुशी होगी कि ये ग्यारह से अधिक पद पटवारियों के भरे जाने वाले हैं। स्वागत है आपका हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं हूँ रोहित और आप देख रहे हैं government jobs for you YouTube channel. Video को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को देखने से पहले वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। उसके बाद जानते हैं पच्चीस बड़े फैसले जो कि लिए गए हैं आज कैबिनेट मीटिंग में। जी हाँ, आठ अगस्त 2019 को हिमाचल कैबिनेट मीटिंग आयोजित की गई थी। इसमें 25 बड़े फैसले लिए गए हैं, जिसमें सबसे बड़ा फैसला है जो कि जिसके लिए आप बहुत समय से, आई थिंक एक या दो साल से आप वेट कर रहे थे कि कब हिमाचल प्रदेश पटवारी के लिए अनाउंसमेंट होगी, कब इसके लिए रिक्रूटमेंट प्रोसेस शुरू होगा। तो आपको मैं बता दूँ कि आज कैबिनेट मीटिंग में इसके लिए मंजूरी दे दी है। विद इन वन वीक आपको हमारे ही इस यूट्यूब चैनल पर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि पटवारियों के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज हो गई है।
तो आप जानते हैं से अप्लाई करने।
जल्दी मंत्रिमंडल के द्वारा लिए गए 25 बड़े फैसलों के बारे में। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में गुरुवार को हुई राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में कई बड़े फैसले लिए गए हैं। हिमाचल में पटवारियों के रिक्त पद जल्दी भरे जाएंगे। राज्य मंत्रिमंडल ने ग्यारह सौ पचानवे उम्मीदवारों का पटवारी प्रशिक्षण के लिए चयन करने का निर्णय लिया है। ये वही डिजिट है ग्यारह सौ पचानवे जिसके बारे में मैंने आपको आज से तीन महीने पहले एक वीडियो अपलोड करके बताया था। इनमें नौ सौ तैंतीस उम्मीदवारों को मोहाल साइट में प्रशिक्षण दिया जाएगा, जबकि दो सौ बासठ को बंदोबस्त का प्रशिक्षण दिया जाएगा। शिमला और कांगड़ा में बंदोबस्त विभाग में सत्रह योग्य चेनमैन का चयन कर प्रशिक्षित करने का निर्णय भी लिया गया है। इनकी भर्ती चरणबद्ध तरीके से होगी। मंत्रिमंडल ने सैकड़ों एसपीओ का भी मानदेय बढ़ा दिया है। मंत्रिमंडल की बैठक में मदर टेरेसा असहाय मातृ संबल योजना के तहत सरकार ने परित्यक्त महिलाओं और विधवाओं को दो बच्चों के पालन पोषण के लिए प्रति बच्चा प्रति वर्ष सहायता राशि छह हजार रुपये कर दी गई है। प्रदेश में पच्चीस हजार से ज़्यादा महिलाएं इस योजना से लाभान्वित हो रही है। योजना के लाभ पाने के लिए असहाय महिलाओं की वार्षिक आय पैंतीस हजार रुपये से कम होनी चाहिए। अठारह वर्ष से कम उम्र के बच्चे होने चाहिए। अगर आपको इसका लाभ उठाना है तो आपकी एनुअल इनकम थर्टी फाइव थाउजेंड रुपये से कम होनी चाहिए और आपके जो बच्चे हैं वो अठारह वर्ष की आयु से छोटे या कम होने चाहिए, तभी आप इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। कैबिनेट ने पांचवीं और आठवीं कक्षा में परीक्षा लेने को भी मंजूरी दे दी है। मंत्रिमंडल ने शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस से पांचवीं और आठवीं कक्षा में परीक्षा लेने की मंजूरी दे दी है। स्कूल शिक्षा बोर्ड दोनों कक्षाओं की परीक्षाओं के लिए प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका मुहैया करवाएगा। जिला स्तर पर उपनिदेशकों की देखरेख में उत्तर पुस्तिकाएं जांची जाएंगी। शिक्षा का अधिकार अधिनियम संशोधित दो हज़ार उन्नीस को प्रदेश में लागू कर दिया गया है।
जम्मू कश्मीर में बढ़ते तनाव के बीच हिमाचल सरकार ने कश्मीर में कश्मीर से लगते चंबा और लाहौल स्पीति में तैनात विशेष पुलिस अधिकारियों एसपीओ के मानदेय को छह हजार रुपये से बढ़ाकर सात हजार रुपये प्रति माह करने का निर्णय लिया है। जे एंड के में बढ़ते तनाव और एसपीओ से ज़्यादा मदद लेने के चलते प्रदेश सरकार ने यह कदम उठाया है। प्रदेश में करीब साढ़े पाँच सौ एस पी ओ तैनात है। अब उनका जो वेतन है वो छः हज़ार रुपये से बढ़ाकर सात हज़ार रुपये प्रति माह देने का फैसला ले लिया गया है। मंत्रिमंडल ने हिमाचल प्रदेश में लावारिस पशुओं और जंगली जानवरों से फसलों के बचाव को कांटेदार तारों के बाड़ और लिंक चेन पर 50 प्रतिशत सब्सिडी देने का भी निर्णय लिया है। अगर सामूहिक रूप से किसान ऐसा करते हैं तो उन्हें 70 फीसदी उपदान मिलेगा। अगर आपकी फसलों को जंगली जानवर तबाह कर रहे हैं तो आपके लिए यहाँ पर बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है, क्योंकि आपको कांटेदार तारों और बाड़ और चेन लिंक लगाने के लिए 50 परसेंट सब्सिडी हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट दे रही है। मंत्रिमंडल ने जोनल अस्पताल मंडी, डीडीयू शिमला मतलब कि दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल शिमला, क्षेत्रीय अस्पताल कुल्लू और सिविल अस्पताल पालमपुर में 16 स्लाइस सिटी स्कैन मशीनें लगाए जाने को भी मंजूरी दे दी है। यह मशीनें पीपीपी मोड पर लगाई जाएगी। प्रदेश के अन्य अस्पताल सिविल अस्पताल रोहड़ू, रामपुर, नूरपुर, सुंदरनगर, पावंटा साहिब और कोटखाई जोनल अस्पताल धर्मशाला में भी उपलब्ध करवाई जाएंगी। बशर्ते इन संस्थानों में छः माह से लगातार छः माह में लगातार कम से कम 500 सिटी स्कैन प्रति माह करने होंगे। कैबिनेट बैठक में पॉलीहाउस निर्माण, सूक्ष्म सिंचाई योजना स्थापित करने और इस बारे में किसानों को प्रशिक्षण देने की मुख्यमंत्री नूतन पॉलीहाउस परियोजना प्रथम चरण को आरंभ करने की मंजूरी दे दी है। इसके लिए कुल अठहत्तर पॉइंट सत्तावन करोड़ रुपए की स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। सरकार ने जिला मंडी की राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला शाला, जिला बिलासपुर के स्वारघाट, टोबा, तनबोल, सुई सुर्राह और दियोट में राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशालाओं में विज्ञान कक्षाएं शुरू करने का निर्णय लिया है। जिला कांगड़ा की राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला देहा, जिला बिलासपुर की राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला बहल, लखनऊ, छको और चडोल में विद्यार्थियों की सुविधाओं के लिए वाणिज्य कक्षाएं शुरू करने का भी निर्णय लिया गया है। इन संस्थानों के लिए पीजीटी के 26 पद सृजित करने को भी स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। मतलब कि पीजीटी के 26 पद बहुत जल्दी भरे जाने वाले हैं। कैबिनेट ने मंडी की राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला बाड़ा में विज्ञान और वाणिज्य तथा सरोआ में वाणिज्य कक्षाएं शुरू करने के लिए पीजीटी के नौ पदों को भरने का भी यहाँ पर निर्णय लिया है। तो कुल मिला के यहाँ पर आपके हो जाते हैं पीजीटी के पैंतीस पद। मंत्रिमंडल ने जिला सिरमौर के राजकीय डिग्री कॉलेज शिलाई में शैक्षणिक सत्र शैक्षणिक सत्र 2019-20 से इतिहास और राजनीतिक शास्त्र की स्नातकोत्तर कक्षाएं शुरू करने का और आरंभ करने का निर्णय लिया गया है। शिक्षण संस्थानों को आपातकालीन स्थितियों के लिए तैयार करने और विद्यार्थियों को आपदाओं का सामना करने में सक्षम बनाया जाएगा। इसके लिए मंत्रिमंडल ने स्कूल सुरक्षा परियोजनाओं दिशा निर्देशों को लागू करने की स्वीकृति प्रदान की है। इसके तहत स्कूली बच्चों को सुरक्षा का पाठ पढ़ाया जाएगा। मंत्रिमंडल ने स्वास्थ्य विभाग में एक सौ इकसठ पदों को भरने की मंजूरी दे दी है। तो यहाँ पर एक सौ इकसठ पद और भरे जाएंगे। स्वास्थ्य विभाग में ये क्लास वन से लेकर क्लास फोर के सभी पद यहाँ पर इंक्लूड है। बिलासपुर जिला के श्री नैना देवी में एक खंड चिकित्सा खोलने का यहाँ पर निर्णय लिया गया है। इसके लिए विभिन्न वर्गों के पंद्रह पद भरने का भी यहाँ पर मंजूरी दे दी गई है। बिलासपुर जिला के मारकंडा स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को पचास बिस्तरों का सिविल अस्पताल अपग्रेड करने का भी यहाँ फैसला लिया गया है और अठारह पद भरने की मंजूरी दे दी गई है। सिरमौर जिला के पावंटा में बेहतर स्वास्थ्य स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध करवाने के लिए मंत्रिमंडल ने स्वास्थ्य विभाग में एक सौ इकसठ पदों को भरने की मंजूरी दे दी है। इसमें क्लास वन से लेकर क्लास फोर के सभी पद इंक्लूड है। बिलासपुर जिला के श्री नैना देवी में एक खंड चिकित्सा कार्यालय खोलने का निर्णय लिया है। इसके लिए विभिन्न वर्गों के पंद्रह पद भरने का भी फैसला लिया गया है। बिलासपुर जिला के मारकंडा स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को पचास बिस्तरों वाले सिविल अस्पताल में अपग्रेड करने का निर्णय लिया है और विभिन्न वर्गों के अठारह पदों को भरने का फैसला लिया गया है। सिरमौर जिला के पावंटा साहिब में बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध करवाने के लिए सिविल अस्पताल पावंटा साहिब में बिस्तरों की संख्याओं को बढ़ाकर एक सौ पचास करने का फैसला लिया है। इसके लिए विभिन्न वर्गों के तिहत्तर मतलब कि तिहत्तर पद भरे जाने को भी प्रदान कर दी है स्वीकृति। जिला चंबा के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सलूणी को अपग्रेड कर पचास बिस्तरों वाला सिविल अस्पताल बनाने का निर्णय लिया गया है। इसके लिए भी विभिन्न तैंतीस पदों को भरा जाएगा, मतलब कि विभिन्न श्रेणियों के तैंतीस पद यहाँ पर भी भरे जाने वाले हैं।
कांगड़ा जिला के बशवाई स्थित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को अपग्रेड कर इसे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बनाने का निर्णय लिया है। इसमें विभिन्न वर्गों के 19 पद भरे जाने को भी मंजूरी दी है। ऊना जिला के बसदेहड़ा में ब्लॉक मेडिकल ऑफिस खोलने और इसके लिए तीन पदों को भरने का फैसला लिया गया है। आपको वीडियो कैसा लगा, आपकी कुछ राय है, कुछ सजेशन है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि हमें पहुंचना है बहुत जल्दी फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर के टारगेट पर। तो मुझे पता है कि आप ये टारगेट जल्दी ही अचीव करवा लोगे, तो जल्दी से वीडियो को शेयर कीजिएगा और लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
हमारी e commerce website big outlet बनके तैयार हो चुकी है। अब आप यहां पर आकर शॉपिंग का मज़ा ले सकते हैं विद हैवी डिस्काउंट। जैसे कि आप यहां पर चेकआउट कर सकते हैं Amazon मैन फैशन पे यहां पर आपको 70% ऑफ मिलने वाला है अगर आप हमारी इस वेबसाइट के थ्रू Amazon पे जाते हो। हमारी वेबसाइट का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। साथ में आपको अगर विजिट करना है हमारी वेबसाइट पर तो हमारा वेबसाइट का जो एड्रेस है वो है W W W dot big outlet dot in. यहाँ पर आपको मैन फैशन जैसे शूज़, क्लॉथिंग पे 70% ऑफ मिलेगा। वहीं आप वुमेन फैशन के ऊपर भी 70% ऑफ मिलेगा अगर आप इसी वेबसाइट के थ्रू रीडायरेक्ट होके जाते हो Amazon पे। यहाँ पर आपको Redmi 7 का फ़ोन मिलने वाला है सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये से। यहाँ पर आपको हैवी डिस्काउंट हर एक प्रोडक्ट के ऊपर मिलने वाला है। जैसे आप बता दूँ, आप अगर यहाँ पर जाते हो वुमेन फैशन के ऊपर, जैसे आपने यहाँ पर क्लिक किया तो आप रीडायरेक्ट होकर पहुँचोगे Amazon पर। तो यहाँ पर आप बहुत कुछ बाय कर सकते हैं, जैसे clothing, footwear, watches, handbag, fashion, grocery, बहुत कुछ आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं। तो आपको बता दूँ इसका बेनिफिट आपको क्या है और मुझे क्या बेनिफिट है। देखिए आपको बताऊँ, आप यहाँ पर शॉपिंग करते हो तो आपको यहाँ पर हैवी डिस्काउंट मिलेगा। और अपनी बात कहूँ कि मुझे क्या बेनिफिट मिलेगा, तो मैं चाहता हूँ कि आप जो मेरे फॉलोअर्स हैं, जो आप मेरी वीडियोस देखते हैं, कि वो अगर शॉपिंग करे तो मेरी ही वेबसाइट के थ्रू जाकर Amazon पर शॉपिंग करे। इससे मुझे थोड़ा सा ट्रैफिक मिलेगा। मुझे पता है आप इतनी सी हेल्प।